Dear student, we have to discuss about the world population and associated problem. हमने हम इससे पहले जो वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं और वर्ल्ड पॉपुलेशन से एसोसिएटेड जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी बात कर रहे हैं, तो उनमें एक और प्रॉब्लम भी जो हमारे पास इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है वो है ऑटोक्रेटिक रूलर प्रॉब्लम, कि हमारे पास डिक्टेटरशिप, अगर हम दूसरे लफ्ज़ों में बात कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि जी लाइक द किंग्स, चीफ्स, जहाँ कहीं भी डिक्टेटरशिप है और डेमोक्रेसी नहीं है वो भी हमारा एक इशू है। उसकी वजह ये है कि हमारे पास मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो है वो डिफरेंट लेवल में है, एलीट क्लास में नहीं है। अब जहाँ डिक्टेटरशिप होती है तो उसका जो सबसे बड़ा इशू होता है वो ये होता है कि हमारे पास डेमोक्रेटिक वे ऑफ डिसीजन नहीं आता। अब हमारा डेमोक्रेटिक वे ऑफ डिसीजन नहीं होगा तो हमारे पास इशू ये हो जाएगा कि मेजॉरिटी लोग क्या चाहते हैं अपनी एजुकेशन के बारे में, अपनी हेल्थ के बारे में, अपने रहन सहन के बारे में, वो क्या चाहते हैं। तो मेजॉरिटी के डिसीजन जो है वो हमारे पास आकर असरअंदाज होंगे जहां ऑटोक्रेटिक रूलर है, डिक्टेटरशिप है, जहां पे एक शख्स अपने आप को अक्ल कुल समझता है, जहां पे वो एक शाही फरमान से सारी चीज़ों को ठीक करना चाहता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी पॉपुलेशन की ग्रोथ जो है वो अगर अप्रोप्रिएट नहीं है और उसके डेमोक्रेटिक अंदाज से उसके लीडर का इंतखाब नहीं किया गया तो, तो जो प्लानर है बेसिकली, अब हम बात करते हैं ना, आप सोच रहे होंगे कि हम डेमोक्रेटिक की बात क्यों कर रहे हैं, हम ऑटोक्रेटिक की बात क्यों कर रहे हैं। उसकी वजह ये है कि जो हमारी प्लानिंग है वो डायरेक्ट इफेक्ट करती है हमारी पॉलिसी मेकर के साथ, और हमारे पॉलिसी मेकर जो हैं वो डायरेक्ट इफेक्ट होते हैं कि उनका वे ऑफ थिंकिंग क्या है। क्या उनका वे ऑफ थिंकिंग डेमोक्रेटिक है या उनका वे ऑफ थिंकिंग डेमोक्रेटिक है या ऑटोक्रेटिक है। अब देखें, अगर उनका सोचने का अंदाज ऑटोक्रेटिक है तो वो प्लानर पर असरअंदाज हो जाएगा। अब मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल आपको देना चाहता हूँ। आपका एक प्लानर है और वो कहता है कि जी मेजर पैसा जो है ना वो हेल्थ पे इन्वेस्ट कर दो।
आपके पॉलिसी मेकर्स उसको बाउंड है उसकी बात मानने को। अब आपने अनबैलेंस कर दिया हेल्थ को और एजुकेशन को, हेल्थ को और फूड को। प्लानर के अंदर जहां डेमोक्रेसी होती है वहां पे वो डेमोक्रेटिक फैसले करते हैं और वो सोचते हैं कि हमारी पॉपुलेशन, यानी पॉपुलेशन की डिवीजन कर दें तो हमारे बच्चे कितने हैं, हमारे नौजवान कितने हैं, हमारे बूढ़े कितने हैं, हमें नौकरियां कितनी चाहिए, हमें वैक्सीन कितनी चाहिए, हमें फूड कितना चाहिए, हमें फूड के साथ साथ हमें उनके लिए जो एजुकेशन के प्लान कर रहे हैं वो कितने चाहिए। अब देखें जो डेमोक्रेटिक पैटर्न पैटर्न होगा वो हर चीज़ को डेमोक्रेटिक अंदाज में अप्रोप्रिएट हर चीज़ को वो फिक्स करेगा। कि अगर फ़र्ज़ करें कि हम एक मिसाल देते हैं कि आपके पास सौ रुपये हैं तो आप फैसला करते हैं कि जी हमारे पास इसके अंदर चार बंदे बैठ जाते हैं, वो कहते हैं जी मुझे हेल्थ के लिए चाहिए, वो वो कहता है जी मुझे फूड के लिए चाहिए, वो कहता है कि मुझे एजुकेशन के लिए चाहिए। तो आप सारे लोग मिलकर फैसला करते हैं और उस प्लान करते हैं और वो प्लानिंग के मुताबिक आप उसकी इन्वेस्टमेंट करते हैं और उसकी एलोकेशन करते हैं। आम तौर पे देखा ये गया है कि जहाँ पे ऑटोक्रेटिक रूलर सिस्टम है, जहाँ पे हम कह सकते हैं कि डिक्टेटर है, वो इस प्लानिंग के बजाय वो अपनी सिंगल, जैसे कहते हैं कि हम उसे कह सकते हैं अक्ल कुल, जिसको आप कह सकते हैं कि वो अक्ल कुल जो है वो इन चीज़ों को मावरा रखते हुए वो फैसला करेगा और वो कह देगा कि जनाब आप इसके ऊपर इतना फंड रखते हैं, इसके ऊपर इतना फंड रखते हैं। अब उसके असरात क्या मुरतब होंगे हमारे पास? अब उसके असरात ये मुरतब होंगे कि अब आप देखें ना, कोल्ड वार के बाद जब 1991 के अंदर सोवियत यूनियन कोलैप्स हो गया तो उसके अंदर एक न्यूक्लियर वार शुरू हो गई, खतरा है उसका। अब इन हालात के अंदर अगर हम आप सोचें तो हमारे पास इस वक्त डिक्टेटरशिप का दुनिया में कोई ज़्यादा रोल नज़र नहीं आता और हमें डेमोक्रेटिक सोसाइटी बनाने की ज़रूरत है। और हमने अपने sustainable development गोल के अंदर भी हमने बात की थी कि हम अपनी डेमोक्रेटिक सोसाइटी को किस अंदाज में हम लेके चल सकते हैं और वो लोग फिर कैसे फैसले कर सकते हैं। तो लिहाजा हमारी पॉपुलेशन हमारी डेमोक्रेसी के साथ, हमारी democracy autocrat autocratic ruler behaviour के साथ, डिक्टेटरशिप के साथ, ये सारे इंटरलिंक हैं।
तो लिहाजा हमारी पॉपुलेशन के साथ साथ अगर हमारे लोग ज़्यादा होंगे तो वो मजबूर करेंगे कि डिक्टेटरशिप ख़त्म की जाए और जमहूरियत को लाया जाए।